4 जुलाई है और 4 जुलाई से रिलेटेड सारे मोस्ट इम्पॉर्टेंट कर्रेंट अफेयर को हम लोग पढ़ेंगे और उससे जुड़े हुए तथ्यों को भी समझेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, आईसीएमआर ने स्वदेशी विकसित covid 19 वैक्सीन को कब तक बाजार में लाने की घोषणा की है? तो 15 अगस्त तक आईसीएमआर ने स्वदेशी विकसित covid 19 वैक्सीन को बाजार में लाने की घोषणा की है, यानी ऑप्शन सी सही है। भारतीय आयुर्विज्ञान अनुसंधान परिषद आईसीएमआर सभी क्लिनिकल परीक्षण पूरे होने के बाद 15 अगस्त से स्वदेशी covid 19 वैक्सीन जारी करने की योजना बना रहा है। आईसीएमआर ने यह महत्वपूर्ण covid 19 वैक्सीन विकसित करने के लिए भारत बायोटेक इंटरनेशनल लिमिटेड के साथ भागीदारी की है। वहीं दूसरी ओर भारतीय कंपनी जाइडस कैडिला को मनुष्य पर फेज वन और फेज टू क्लिनिकल परीक्षण की अनुमति दे दिया गया है। जाइडस कैडिला ने भी वैक्सीन बनाने का दावा किया है। कंपनी ने कहा है कि पशुओं पर अध्ययन में इस वैक्सीन को प्रभावशाली पाया गया है। यह परीक्षण चूहों, गिनी पिग और खरगोशों पर किया गया है। इस वैक्सीन से उत्पन्न एंटीबॉडीज वायरस न्यूट्रलाइजेशन में वाइल्ड टाइप वायरस को पूरी तरह से निष्क्रिय करने में सक्षम पाया गया है। इससे संकेत मिलता है कि इसमें सुरक्षात्मक वैक्सीन की अच्छी संभावना है। भारत में कई स्थानों पर एक हज़ार से अधिक मरीजों पर इस महीने क्लिनिकल परीक्षण शुरू होने की संभावना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व खेल पत्रकार दिवस कब मनाया जाता है? तो बता दें, विश्व खेल पत्रकार दिवस 2 जुलाई को मनाया जाता है, यानी ऑप्शन ए यहाँ पर सही है। इस दिन का उद्देश्य खेल पत्रकारों के काम की सराहना करना है और उन्हें अपने काम में बेहतर करने के लिए प्रोत्साहित करना है। इस दिन को मनाते मनाने की शुरुआत उन्नीस सौ चौरानवे से की गई थी। A I P S international sports press association का मुख्यालय लाजन स्विट्जरलैंड में है तथा इसके वर्तमान अध्यक्ष गियानी मेरलो हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे 2020 ग्रेट इमिग्रेटर सम्मान से सम्मानित किया गया है? तो बता दें, सिद्धार्थ मुखर्जी और प्रोफेसर राज चेट्टी को 2020 ग्रेट इमिग्रेटर्स सम्मान से सम्मानित किया गया है, यानी यहाँ पर ऑप्शन ए सही है। भारतीय अमेरिकी पुलित्जर पुरस्कार विजेता लेखक एवं फिजिशियन सिद्धार्थ मुखर्जी और हार्वर्ड विश्वविद्यालय में अर्थशास्त्र के प्रोफेसर राज चेट्टी को covid 19 महामारी को रोकने के लिए किए गए उनके प्रयासों के योगदान के लिए कार्नेगी कॉरपोरेशन ऑफ न्यूयॉर्क ने 2020 ग्रेट इमिग्रेटर्स की सूची में शामिल 38 अमेरिकी नागरिकों के साथ सम्मानित किया गया है। किनको? सिद्धार्थ मुखर्जी और प्रोफेसर राज चेट्टी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के प्रधानमंत्री ने इस्तीफा दे दिया है? तो फ्रांस के प्रधानमंत्री ने हाल ही में इस्तीफा दे दिया है, यानी ऑप्शन ए यहाँ पर सही है। फ्रांस के प्रधानमंत्री एडवर्ड फिलिप ने राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रॉन द्वारा सरकार में फेरबदल की करने की संभावनाओं को चलते अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। यह राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रोन की योजनाओं का एक हिस्सा है ताकि वह अपनी ग्रीन साख को मजबूत कर सके और फिर से होने वाले संभावित चुनाव से पहले अपनी केंद्र सरकार को पुनर्जीवित कर सकें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य में 10 जुलाई से पौधे लगाओ पर्यावरण बचाओ अभियान शुरू किया जा रहा है? तो दिल्ली में 10 जुलाई से पौधे लगाओ और पर्यावरण बचाओ अभियान शुरू किया जा रहा है, यानी यहाँ पर ऑप्शन बी सही है। दिल्ली सरकार ने यह मेगा वृक्षारोपण अभियान पौधे लगाओ पर्यावरण बचाओ को लॉन्च करने का निर्णय लिया है। यह अभियान 10 जुलाई से 26 जुलाई के बीच चलेगा। यह अभियान नई दिल्ली में और पूरे भारत में हरित आवरण को बढ़ाकर वायु प्रदूषण को कम करने के लिए इस अभियान के तहत दिल्ली में 31 लाख पौधे लगाए जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस मंत्रालय ने 33 नए फाइटर्स जेट खरीदने और मौजूदा उनसठ मिग 29 एयरक्राफ्ट को अपग्रेड करने की मंजूरी दे दी है? तो रक्षा मंत्रालय ने। रक्षा मंत्रालय ने 33 नए फाइटर जेट रूस से खरीदने के लिए और उनसठ पुराने मिग 29 को अपग्रेड करने की मंजूरी दे दी है। हाल ही में रक्षा मंत्रालय द्वारा 33 नए लड़ाकू विमानों, जिसमें 21 मिग 29 और 12 सु 39 एम के आई विमानों को खरीदने की मंजूरी दे दिया गया है। बता दें कि 2017 राफेल सौदे के बाद से यह 33 लड़ाकू विमानों को पहली बार वायुसेना के लिए खरीदा जा रहा है। यानी 2017 में राफेल विमान के खरीदने के बाद यह दूसरी सबसे बड़ी डील है। मिग 29 फाइटर जेट्स के बारे में हम जानते हैं। भारतीय वायुसेना का सेना के पास पहले से ही सेवा में मिग 29 लड़ाकू विमानों के तीन स्क्वाड्रन हैं। रूसी कंपनी मिकोयान मिग 29 विमान की निर्माता कंपनी है। तो कौन इसको बनाता है? मिकोयान जो कंपनी है रूसी, मिग 29 फाइटर जेट को बनाती है। और वहीं बात करें सुखोई एम के आई थर्टी के बारे में, तो रूसी कंपनी सुखोई द्वारा डिजाइन किए गए Sukhoi thirty M K I Hindustan Aeronautics Limited द्वारा भारत में भारतीय वायुसेना के लिए निर्मित किया जाता है। वर्तमान में भारतीय वायुसेना के पास सेवा में 260 सुखोई एम के आई लड़ाकू विमान मौजूद हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा कहाँ का दौरा किया गया है? तो बता दें, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा हाल ही में लेह का दौरा किया गया है, यानी ऑप्शन ए यहाँ पर सही है। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में लेह में सेना, वायुसेना और आईटीबीपी के जवानों को संबोधित किया है। उन्होंने कहा कि सैनिकों का बलिदान और साहस अतुल्य है और देश को सशक्त बनाने के लिए यह महत्वपूर्ण भी है। प्रधानमंत्री लेह के निमू आईटीबीपी चौकी पर सेनाओं को संबोधित किया है। करीब 11,000 फुट की ऊंचाई पर स्थित निमू सबसे दुर्गम क्षेत्रों में शामिल है। यह क्षेत्र सिंधु नदी के तट पर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जल जीवन मिशन के तहत अभी तक कितने लाख लोगों को ला, लोगों के घरों में पेयजल नल कनेक्शन प्रदान किया गया है? तो बता दें 19 लाख घरों में पेयजल जल व्यवस्था प्रदान किया गया है जल जीवन मिशन के तहत, यानी यहाँ पर ऑप्शन ए सही है। जल जीवन मिशन के तहत केंद्र सरकार ने 2024 तक देश के प्रत्येक ग्रामीण घरों तक पेयजल की सुविधा प्रदान करने की लक्ष्य रखा गया है। जल जीवन मिशन भारत के प्रधानमंत्री द्वारा शुरू किया गया था। 2024 तक इस योजना पर 3.5 लाख करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। बता दें कि अभी हाल ही में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री श्री योगी आदित्यनाथ ने बुंदेलखंड क्षेत्र में झांसी से जल जीवन मिशन की शुरुआत की है। ये था आज का हमारा प्रमुख कर्रेंट अफेयर। हमारे इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर, लाइक और कमेंट करें तथा अगर हमारे चैनल पर आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।